नमस्कार, जय हिंद। आप देख रहे हैं बाहू एक्सप्रेस और मैं हूं आपके साथ शुभम लंगे। लगातार जम्मू कश्मीर यूटी एडमिनिस्ट्रेशन जो है बड़े फेरबदल जो है गाइडलाइंस के अंदर किए जा रहे हैं, क्योंकि लगातार जहां मामले बढ़ते चले जा रहे हैं, वहीं यूटी एडमिनिस्ट्रेशन ये नहीं चाहता कि किसी भी प्रकार का कोई बड़ा हादसा जो है वो देखने को मिले और एकाएक जो मामलों में इजाफा हो रहा है उसको किस किस तरीके से नियंत्रण में किया जाए, ये यूटी एडमिनिस्ट्रेशन के लिए बड़ा परेशानी का सबब बना हुआ है, जिसके चलते एक बड़ा फैसला लिया गया है। क्योंकि लगातार ये देखा जा रहा था जितनी भी मंडीज़ हैं जम्मू के अंदर उनकी टाइमिंग जो है सुबह 6 से 10 जो की हुई है, उस दौरान देखा जाता है कि लोग जो हैं घरों से बाहर एकाएक निकलते हैं और भीड़ काफ़ी उमड़ जाती है इन, इन जगहों पर, जिसके बाद एडमिनिस्ट्रेशन को बड़ी सारी शिकायतें जो हैं वह पहुंचाई जाती हैं और एडमिनिस्ट्रेशन ने एक बड़ा फैसला लिया है और ये कहा गया है कि अब जो नरवाल फ्रूट मंडी रहेगी कोरोना कर्फ्यू के दौरान कर्फ्यू के दौरान जो पहले 6 से 10 बजे तक रहती थी, अब इसे टाइम को बढ़ा दिया गया है और अब ये जो है वो 5 बजे से लेकर 12 बजे तक खुली रहेगी। और ये ऑर्डर जो है 12/5/2021 यानी बुधवार से लागू हो जाएगा तमाम जम्मू जम्मू की अगर मैं बात करूं तो। यानी कि सीधा सीधा संकेत ये हैं कि भीड़ जो एकाएक बाहर घरों से निकलती है और इन जगहों पे रश जो इतना सारा हो जाता है, जिसके बाद एडमिनिस्ट्रेशन नहीं चाहता कि कोई भी पॉजिटिव इंसान जो है उस भीड़ का हिस्सा बने और लोगों को जो है वो संक्रमित कर दे, जिसके बाद ये बड़ा फैसला लिया गया है। और ये फैसला जो है district district disaster management authority यानी डीडीएमए द्वारा लिया गया है। और खुद अंशुल गर्ग आ, मैं अंशुल गर्ग जी की बात करूं, डिस्ट्रिक्ट डिविजनल कमिश्नर जो हैं, हमारे डिस्ट्रिक्ट कमिश्नर जो हैं, उन्होंने ये फैसला ट्वीट के ट्वीट के माध्यम से भी एक ऑर्डर जो है वो साझा किया है, जिसमें साफ तौर पे कहा है कि आ, मैं जो हूँ डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट जो हूँ और ये एक फैसला ले रहा हूँ, जिसके चलते नरवाल फ्रूट मंडी जो पहले 6 से 10 खुलती थी अब 5 से 12 टाइम में कर दिया गया है। और क्योंकि कारण ये था कि लोग एकाएक घरों से निकल रहे थे और भीड़ काफ़ी उमड़ रही थी, जिसको कम करने के लिए एक प्रयास किया गया है ताकि लोग अब घरों से बाहर तभी निकलें जब उन्हें ज़रूरत की सामग्री लेनी हो और भीड़ ज़्यादा इकट्ठी ना हो सके। क्योंकि समय जब टाइमिंग रखी गई थी लोग 9 से 10 बजे पीक आवर्स रहते हैं और उस समय लोग काफ़ी जो हैं उस क्राउड का हिस्सा रहते हैं। तो एडमिनिस्ट्रेशन उस हिस्से को, उस भीड़ को कम करने के लिए बड़ा फैसला लिया गया। और साथ में ये भी कहा गया है कि इसके बाद भी अगर कोई वायलेशन करता हुआ नजर आएगा तो सेक्शन 51 के तहत डिजास्टर मैनेजमेंट एक्ट 2005 के तहत उस, उसको उसके ऊपर कड़ी से कड़ी कार्रवाई भी की जाएगी। तो एक बड़ा फैसला है जो, जो जम्मू कश्मीर यूटी एडमिनिस्ट्रेशन ने लिया है, क्योंकि क्राउड प्लेसेस में लगातार क्राउड क्राउड का इकट्ठा होना, क्योंकि एक मंडी ऐसी प्लेस है जहां सुबह 9 से 10 बजे काफ़ी रश जो है वो उमड़ता है, जिसके बाद एक फैसला लिया गया है। आपको क्या लगता है ऐसे फैसलों से क्या भीड़ का इकट्ठा होना कम होगा? आप अपनी राय कमेंट बॉक्स में रखिएगा। बाकी तमाम खबरों के लिए आप जुड़े रहिए बाहू एक्सप्रेस पर। मुझे आदित्य डोगरा को दीजिए इजाजत। जय हिंद।